Hello everyone and welcome to Physical Education India. ये video उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो लोग साल 2024 में CUET UG के थ्रू LNIPE के 4 इयर्स BPEd में और इंदिरा गांधी इंस्टीट्यूट में BSc in health education और भी कुछ जो कॉलेजेस ऐड हुए हैं CUET UG में जिसके थ्रू आप physical education courses में ऑप्ट करने वाले हैं, तो उनके लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। कुछ मैंने यहाँ पे पॉइंट्स आपके लिए रखे हैं कि CUET UG 2024 में कौन-कौन सी Universities अभी तक आपके लिए ऐड हो गई हैं, कौन सी वो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनको आपको अपने दिमाग में रखना है, कुछ मिस्टेक स्टूडेंट्स यहाँ पे करते हैं जिसकी वजह से उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। तो ध्यान से इस video को सुनना। video देखो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, तो अगर आप चाहो तो 1.5 की स्पीड पे भी इसको सुनोगे, लेकिन पूरा जरूर इसको सुनना। फॉर्म को कैसे फिल करना है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि उसमें आपके सब्जेक्ट्स का सिलेक्शन आता है, वो मैं आपको बताऊंगा। सब्जेक्ट्स क्या सेलेक्ट करने हैं LNIPE में अगर आप BPEd करना चाहते हो तो उसके लिए इंदिरा गांधी इंस्टीट्यूट में जो BSc का कोर्स है उसमें थोड़ा सा सब्जेक्ट्स का कॉम्बिनेशन है, आपको कुछ 4 सब्जेक्ट सेलेक्ट करने होते हैं, तो वो जो सबसे ईजी जो आपके लिए सब्जेक्ट पड़ेंगे वो मैं आपको बताने वाला हूँ। उसके बाद आपको कैसे प्रिपेयर करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो अगर आप CUET UG की तैयारी कर रहे हो LNIPE के लिए भी, या फिर अगर आप, अ, IGI के लिए भी तैयारी कर रहे हो, तो हमारा कोर्स आपके लिए अभी चल रहा है, आप उसमें बहुत ईजिली एनरोल कर सकते हो। एनरोल करने में बहुत ईजिली आपको जो आपको नंबर ऊपर दिख रहा है, फ्लैश हो रहा है, उस पर कॉन्टैक्ट करना है, WhatsApp करना है। और देखो आपके लिए अभी एक ऑफर चल रहा है कि अगर आप जो 100 स्टूडेंट्स अभी एनरोल करेंगे तो आपको बैच 1 जो हम पहले ले चुके हैं वो रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएगा, ताकि आप पूरे सिलेबस को एक बार अच्छे से पढ़ लो। बहुत जल्दी बैच 2 स्टार्ट होने वाला है, तो वो आप उसी को लाइव एक्सेस कर पाओगे अगर आप अभी एनरोल कर लोगे। और जो मॉक टेस्ट होंगे वो भी आपको उसी के साथ मिल जाएगा। फीस सिर्फ और सिर्फ 500 रुपीज़ है और आपको, आ, बहुत ईजिली जितने भी प्रिपरेशन है physical education course की वो वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। आ, बाकी, आ, जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, कोई भी क्वेरी है तो आप WhatsApp पे हमसे पूछ सकते हो। उसके बाद अगर मैं कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ों की बात कर लूँ आपसे, आ, तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि फॉर्म को कैसे फिल करना है। आ, उसके बाद हम लोग, आ, जो इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने आपको बोलती देखो क्या होता है जनरली कि जो बच्चे होते हैं वो साइबर कैफे पे जाते हैं और उनसे बोलते हैं कि, आ, भैया हमारा फॉर्म फिल कर दो। आप Universities तो सही डालोगे, लेकिन जो Subject Selection वाला पार्ट होता है वहाँ पे आप गड़बड़ी कर देते हो। कैसे? आप कोई भी सब्जेक्ट जो साइबर कैफे वाले होते हैं वो सिलेक्ट करा देते हैं बोल के कि इन सब्जेक्ट से एग्जाम देना, आपका ऐसा हो जाएगा, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपको, अ, अलाउ कर देंगे Universities वाले, लेकिन ऐसा नहीं होता है। इसीलिए स्टेप बाय स्टेप मैं आपको पूरा फॉर्म बताने वाला हूँ कि कैसे फिल करना है। और, अ, जो IGI वाली जो कंफ्यूजन है वो भी मैं इसी video में क्लियर कर दूंगा कि सब्जेक्ट्स आपको जो सेलेक्ट करने हैं वो कैसे करने हैं। चलो सबसे पहले देख लेते हैं फॉर्म कैसे भरना है। तो आपको आना है exams dot N T A dot A C dot in, CUET UG की वेबसाइट पे, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप, वहाँ पे, अ, बहुत ईजिली आप इसको एक्सेस कर पाओगे। यहाँ पे आपको, आपको ऑप्शन दिख रहा है क्लिक here for registration और लॉगिन, तो आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको न्यू कैंडिडेट रजिस्टर here का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद देखो आपको यहाँ पे पूरा एक, अ, इन्फॉर्मेशन आ जाएगी कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। जो इंपॉर्टेंट चीज़ें वो, वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ।
अगर आप, बेसिकली CUET UG आपको छः सब्जेक्ट्स सेलेक्ट करने का ऑप्शन देता है, आ, तो आप जब तीन सब्जेक्ट अपने पहले सेलेक्ट करोगे, अप टू थ्री सब्जेक्ट्स, आप एक करो, दो करो या तीन करो, तो आपके एक हज़ार रुपये लगेंगे जनरल के लिए, ओबीसी के लिए नाइन हंड्रेड और जो भी बाकी कैटेगरीज हैं उसका यहाँ पे देखो आप दिया हुआ है। अगर आप तीन से ज़्यादा सब्जेक्ट सेलेक्ट करते हो, यानी कि आपने अगर कोई चौथा सब्जेक्ट सेलेक्ट किया तो उस सब्जेक्ट का आपको चार सौ रुपये लगेगा। अगर आपने एक और किया तो प्लस फोर हंड्रेड यानी कि आठ सौ हो जाएगा, और तीन किए तो बारह सौ रुपये आपका टोटल हो जाएगा। ये मैं जनरल के हिसाब से बता रहा हूँ। तो अगर कोई जनरल कैटेगरी का है जिसने छह सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लिए हैं CUET UG में, तो thousand plus four hundred into three यानी कि बारह सौ रुपये, यानी कि बाईस सौ रुपये टोटल आपका यहाँ पे चार्ज लगेगा। बाकी आप इसको देख सकते हो सब्जेक्ट्स क्या क्या सेलेक्ट करने हैं, इसलिए मैं आपको एकदम मिनिमम बताऊंगा ताकि आपके एक्स्ट्रा पैसे भी ना लगें और जितना जरूरत है उतने ही सब्जेक्ट्स आप सेलेक्ट करो। बाकी देखो आपको यहाँ पे एक फोटोग्राफ अपनी स्कैन करनी होगी, दस के बी से दो सौ के बी की सिग्नेचर, और आपका जो सर्टिफिकेट है, अगर आप किसी कैटेगरी में आते हो, ई डब्ल्यू एस में हो, एस सी में, एस सी, एस टी या ओ बी सी में हो, तो उसको आपको रेडी रखना होगा। बाकी कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पे नहीं लिखी हैं। फिर नीचे आपको आना है, क्लिक here to proceed आपको यहाँ पे कर देना है। आ, आपके पास अगर आधार कार्ड है, सबके पास आधार कार्ड होगा, तो आपको कुछ नहीं करना, simply I have an Aadhaar number करना है और आधार नंबर आप यहाँ पे नीचे डालोगे तो जो भी आपका रजिस्टर्ड नंबर होगा उस पर ओटीपी जाएगा। जनरेट ओटीपी करने के बाद वो ओटीपी चला जाएगा। लॉगिन करना, एक बहुत ही सिंपल सा फॉर्म आपके सामने खुल के आएगा जिसमें आपको अपना नाम, father's name, mother's name, mobile number, email ID और अपना पासवर्ड क्रिएट करना होगा। तो वो बहुत ही सिंपल सा है, उसमें मैं बिल्कुल टाइम नहीं दूंगा, वो हर बेसिक फॉर्म में आपको मिल जाएगा। तो मैंने पहले से एक डमी फॉर्म यहाँ पे भर के रखा हुआ है आपके लिए ताकि आस-, समझाने में आसानी हो और बहुत जल्दी से वीडियो कंप्लीट भी हो जाए। तो मैं उसमें लॉगिन कर लेता हूँ। आ, ये जो लॉगिन वाला पेज मैंने अभी किया, मेरा तो एक बार में हो गया, लेकिन कभी-कभी ये दो तीन बार एरर देता है, उसके बाद लॉगिन हो जाएगा, तो आप आराम से कर लेना। देखो जैसे आपके सामने स्क्रीन खुलेगी तो कुछ इस तरह का आपके सामने इंटरफेस आएगा। आपको जाना है एप्लीकेशन पे और एप्लीकेशन के बाद सबसे पहला जो आपके सामने आएगा वो आएगा आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स, जिसमें आपको अपने कुछ एड्रेस भरने हैं। डमी फॉर्म है तो मैंने कुछ भी एड्रेस यहाँ पे डाल दिया है। नंबर आप अपना डाल सकते हो, सिटी आप अपना डालोगे। सिटी सही डालना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सिटी के ही अकॉर्डिंग आपको जो एग्जामिनेशन सेंटर है वो चूज करने के लिए आगे ऑप्शन मिलेगा। तो अपना सिटी ठीक डालना, उसमें कुछ भी मिस्टेक मत करना। सिंपली आपको यहाँ पे I agree करना है, सेव एंड नेक्स्ट करके आपको आगे बढ़ जाना है। इसके बाद आपकी आएंगी पर्सनल डिटेल्स। पर्सनल डिटेल्स में अगर आपके पास एबीसी आईडी है, अगर आपको पता है कि एबीसी आईडी क्या होती है तो आप डालना, अदरवाइज आप इसको छोड़ सकते हो। आपका नाम रहेगा, आपकी date of birth, father's name, mother's name, आपकी कैटेगरी यहाँ पे पूछी जाएगी। अगर आप जनरल के तो जनरल डालना, ईडब्ल्यूएस है तो जनरल ईडब्ल्यूएस डाल देना। आपका आइडेंटिफिकेशन नंबर यानी कि आपका आधार नंबर यहाँ पे पड़ा होगा पहले से, नहीं हो तो एक बार डाल लेना। डोमिसाइल आप यहाँ पे डालोगे जहाँ के आप रहने वाले हो। बाकी कुछ यहाँ पे बेसिक्स इन्फॉर्मेशन है कि फादर आपके क्या करते हैं, उनका ऑक्यूपेशन क्या है, एनुअल इनकम क्या है, आप डायबिटिक हो कि नहीं। प्लेस ऑफ रेजिडेंस, अगर आप सिटी में रहते हो तो आप अर्बन डालना, अगर आप विलेज साइड से आते हो जहाँ पे कम पॉपुलेशन के लोग रहते हैं तो आप रूरल डालना। Mode of preparation, online coaching ये इतना ज़्यादा डिपेंड नहीं करता है, आप यहाँ पे कुछ भी डाल सकते हो। और किस मीडियम में आपने अपनी जो एग्जामिनेशन है लास्ट, अगर आपने ट्वेल्थ करने के बाद आप इस फॉर्म को भर रहे हो ऑब्वियसली, तो आप यहाँ पे इंग्लिश या हिंदी डाल सकते हो। फिर सिंपली आपको यहाँ पे एग्री करके आगे बढ़ जाना। ये बहुत बेसिक सी चीज़ें हैं, इसलिए मैं इतना टाइम नहीं दे रहा हूँ, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी मैं आपको समझाऊंगा। अगर आप बीपीएल लाइन के नीचे हो, बिलो पॉवर्टी लाइन हो, तो यहाँ पे येस कर देना, नहीं हो तो नो करना। कश्मीरी माइग्रेंट येस नो करना है।
डिफेंस पर्सनल के वार्ड हो तो येस नो करना है। अगर एनसीसी कोटा आपके पास है तो आप यहाँ पे येस कर सकते हो, नहीं है तो नो करना। स्पोर्ट्स कोटा के लिए आप यहाँ पे येस कर देना अगर आपने कोई सर्टिफिकेट आपके पास है। आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएंगे बहुत सारे। मे बी स्क्रीन पे अभी ये फ्लैश नहीं हो रहे होंगे ऑप्शंस क्योंकि एनटीए अलाउ नहीं करता है कुछ चीज़ें। तो आपको यहाँ पे तीन चार ऑप्शंस मिल जाएंगे, आप आराम से इसको पढ़ना, जिसमें अगर आपने ऑल इंडिया का पार्टिसिपेट किया है या इंटर जोनल्स खेला है या स्टेट्स खेला है, नेशनल खेला है, डिस्ट्रिक्ट खेला है, तो सबके ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, आप सेलेक्ट करके आगे बढ़ जाना, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट आपका पोर्शन आएगा वो आएगा आपका क्वालिफिकेशन का, कि आपने टेंथ और ट्वेल्थ किस कितने नंबर से, किस सिटी से, किस स्कूल से क्वालिफाई करी है, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे डालनी होंगी। सबसे पहले आप टेंथ का डालोगे। अच्छा, ट्वेल्थ वालों के लिए अगर आपका ट्वेल्थ का रिजल्ट अभी नहीं आया है तो आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शन आएगा। एक आएगा पास्ट का, अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पे पास्ट ऑप्शन सेलेक्ट करोगे, जहाँ पे आपसे आपके नंबर और परसेंटेज पूछ लिए जाएंगे। अगर नहीं आया तो यहाँ पे जैसे आप अपियरिंग कर दोगे तो आपका साल पूछ लिया जाएगा कि किस साल में आपका अपियरिंग होने वाला है, यानी कि किस साल में रिजल्ट आने वाला है। तो वो ऑब्वियसली दो हज़ार चौबीस होगा, क्योंकि एक डेढ़ महीने में आपका रिजल्ट आगे का आ जाएगा। अभी सीबीएसई वालों के एग्जाम चल रहे हैं तो उनका रिजल्ट अभी नहीं होगा, तो वो सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो अपियरिंग करके आप अपना ऑप्शन आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। बाकी रोल नंबर वगैरह ये सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं, ये आपको यहाँ पे डालनी होगी। चलो नेक्स्ट ऑप्शन अब आपका आएगा यहाँ पे आपका University नेम को सेलेक्ट करने के लिए। अब क्योंकि एनटीए अलाउ नहीं करता है आ, कुछ पर्टिकुलर चीज़ों की स्क्रीन रिकॉर्डिंग, इसलिए अब मैं फ़ोन पे शिफ्ट करके आपको इस चीज़ को समझाता हूँ।
चलो, तो अब मैं आ गया हूँ अपने फ़ोन की स्क्रीन पे। आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जगह है आपका, जहाँ पे आपको अपनी यूनिवर्सिटीज़ को सेलेक्ट करना है कि University आपकी कौन सी होगी और किस कोर्स में आप वहाँ पे एनरोल करना चाहते हो। तो देखो, अगर मैं अभी आपको लिस्ट दिखाऊं और मैं आपके सामने अगर रिफ्रेश कर दूं तो lnipe जो है फिलहाल अभी यहाँ पे आपका नहीं आया है, ठीक है। डीम्ड University में आप देखोगे तो lnipe यहाँ पे अभी आपका नहीं है। तो आप क्या कर सकते हो, क्योंकि आपका आईजीआई अवेलेबल है तो आपको यहाँ पे आना है, University of Delhi को आपको यहाँ पे सर्च करना है। University of Delhi पे करने के बाद आप जब प्रोग्राम नेम पे आओगे तो आपका यहाँ पे BSc in physical education and health education and sports का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। इस पे आपको सेलेक्ट करना है और आपको यहाँ से इसको ऐड कर देना है। तो मेरा यहाँ पे पहले से ही ऐड कर रखा है तो मेरा यहाँ पे अवेलेबल है। lnipe जैसे ही आपका यहाँ पे ऐड होगा, यहाँ पे आपका शो होने लगेगा Lakshmibai National Institute of Physical Education, और यहाँ पे आपका सामने बीपीएड का ऑप्शन आ जाएगा। एक University में और आपको बता देता हूँ जिसके लिए आप यहाँ पे अपना जो सिलेक्शन है वो कर सकते हो। मणिपुर University में आपको बीपीएस का कोर्स मिल जाता है, ये भी आप डाल देना। आपके यहाँ पे जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ आप ऐड करोगे उसके पैसे नहीं लग रहे हैं, तो आप जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ और कोर्सेज ऐड करना चाहो आप कर सकते हो। पैसे आपके सिर्फ सब्जेक्ट के लग रहे हैं, जो कि हमको अभी नेक्स्ट पार्ट में भरना है। अब देखो lnipe के रिगार्डिंग मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि lnipe का भी क्या सिस्टम है। lnipe से वहाँ पे ऑफिस से और टीचर से बात हुई है। lnipe इस बार CUET UG के थ्रू ही आपके अंदर आ जाएगा। इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि फॉर्म, कुछ लोग ऐसा बोलते हैं कि हम फॉर्म भरें कि ना भरें, फीस पेमेंट करें कि ना करें। तो मैं आपको सजेशन कर दूंगा कि आपका ये जो फॉर्म है ये 26 मार्च तक होने वाला है। तो आप lnipe का अगर वेट करना चाहते हो तो आप वेट करो 17 तारीख या मैक्सिमम 18 तारीख तक का। अगर lnipe तब तक आ जाता है तो आप lnipe को डाल दो, अगर नहीं आता है तो उस डेट के पहले यानी कि 20 तारीख के पहले ही पहले आपको अपना फ़ी पेमेंट जो है वो यहाँ पे कर देना है। अब फी, फीस पेमेंट की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अगर आप यहाँ पे फीस पेमेंट कर दोगे, जैसे आपने ये दो कॉलेजेस सेलेक्ट किए और इनको भर के आप फीस पेमेंट कर दोगे, तो आपके पास एक ऑप्शन बचेगा कि आप LNIPE को तब ऐड कर सकते हो जब आपकी करेक्शन विंडो दोबारा खुलेगी। और एक ऑप्शन आपके पास ये है कि आप 17 या 18 तारीख तक का वेट कर लो, आप फीस पेमेंट मत करो, सारी जितनी इन्फॉर्मेशन है इसमें सब कुछ भर लो, जितनी यूनिवर्सिटीज़ ऐड करनी है आप कर सकते हो, और फिर जब LNIPE आ जाए तो उसको फटाफट फिल करके आप वहाँ पर फीस पेमेंट कर दो। क्योंकि देखो एक इंपॉर्टेंट चीज़ अगर मैं आपको दिखाऊँ तो यहाँ पर देखो एनटीए अपनी वेबसाइट पे खुद यहाँ पे देखो फ्लैश करता है कि रजिस्ट्रेशन विंडोज़ ओपन दिखेगा। इसके सामने आपको एक ऑप्शन और थोड़ी देर में दिखने लगेगा कि हम अभी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको कंटिन्यूसली अपडेट कर रहे हैं, तो आप लोग फॉर्म्स को अपने चेक करते रहो। तो इसी वजह से LNIPE भी अभी नहीं है, वो भी अपडेट हो जाएगा, तो उसकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद WhatsApp चैनल का जो हमारा डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है उसको आप ज्वाइन कर लो, तो वहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और अगर आप Classes को ज्वाइन कर लेते हो तब तो रेगुलरली आपको यहाँ पे सारी अपडेट मिलती रहेंगी, ठीक है। चलो अभी मैंने यहाँ पे दो यूनिवर्सिटीज़ कर दी हैं, तो अब मैं बढ़ जाता हूँ आगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए कि अब आपको सब्जेक्ट्स यहाँ पे क्या सेलेक्ट करने हैं। तो देखो
देखो सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट आपका होने वाला है वो होने वाला है आपका Physical Education, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं आपको सब्जेक्ट्स बताऊंगा कि क्या-क्या सब्जेक्ट्स आपको आ, अपने पेपर में ऑप्ट करने हैं, तो मैंने यहाँ पे नोट करके रखे हैं आपके लिए सिंपली से। फिजिकल LNIP में अगर आप एडमिशन लेना चाह रहे हो बीपीएड के लिए, तो आपको सिर्फ और सिर्फ Physical Education जो सब्जेक्ट है उसी को आपको यहाँ पे ऑप्ट करना होगा। इसके अलावा आपको कोई दूसरा सब्जेक्ट ऑप्ट नहीं करना है, ध्यान रखना है इस चीज़ का। सिर्फ और सिर्फ Physical Education सब्जेक्ट को ही आपको LNIPE के लिए ऑप्ट करना है। अब मैं बात कर लेता हूँ इंदिरा गांधी इंस्टीट्यूट की, यानी कि दिल्ली University में अगर आप बीएससी करना चाह रहे हो तो उसमें देखो यहाँ पे कुछ कॉम्बिनेशन आपसे मांगे जाते हैं। आपको बेसिकली ये दो ऑप्शंस देते हैं जिसके अकॉर्डिंग आपको अपने यहाँ पे सब्जेक्ट को सेलेक्ट करना होता है। तो जो सबसे इजी वाला है वो मैं आपको समझा देता हूँ कि उसको आपको कैसे करना है। देखो मैंने यहाँ पे नोट करके आपके लिए रखा हुआ है। आ, पहले मैं आपको प्रोस्पेक्टस दिखा देता हूँ। ये देखो 2024 का प्रोस्पेक्टस है इन University ऑफ दिल्ली का, जहाँ पे इन्होंने सब्जेक्ट्स को तीन पार्ट में बांट के रखा है। सबसे पहले लिस्ट ए है जो कि आपके सब लैंग्वेज है, फिर इनकी लिस्ट बी वन और लिस्ट बी टू है, और लिस्ट सी में इनका जनरल वाला पेपर जाता है। तो आपको लिस्ट ए, बी वन और बी टू के कॉम्बिनेशन में कुछ सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है। बहुत ईजी बना देता हूँ आपके लिए मैं। आपको इसमें बेसिकली चार सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं। मैंने देखो आपके लिए चारों सब्जेक्ट लिख के रखे हैं। सबसे पहले आप जो सेलेक्ट करोगे वो होगा आपका लिस्ट ए से कोई एक लैंग्वेज। अब लिस्ट ए आप यहाँ पे देख सकते हो, इसमें सारी लैंग्वेजेस दी हुई हैं। हिंदी आपकी इसमें है और आपकी इसमें इंग्लिश भी कहीं दी होगी, ये आपकी इंग्लिश दी हुई। तो जनरली लोग हिंदी या इंग्लिश इन्हीं दोनों में से कोई एक सब्जेक्ट ऑप्ट करोगे। आपको इन सब्जेक्ट, इन सारे सब्जेक्ट के सेपरेट एग्जाम जाके CUET के देने होंगे, क्योंकि ये इनकी डिमांड है अगर आप BSc in health and physical education का कोर्स करना चाहते हो तो, ठीक है। बाकी मैं सजेस्ट करूंगा कि इसको भी एज ए ऑप्शन लेके चलना। चार सब्जेक्ट्स के एग्जाम देने, तो ऐसा मत सोचना कि इसको रहने दो, LNIPE में सिर्फ एडमिशन ले लेंगे वहाँ हो जाएगा। तो इस आ, ऐसा मत सोचना कि सिर्फ lnipe में एडमिशन हो जाए, और भी ऑप्शंस जो है उनको लेके चलो। तो हिंदी या इंग्लिश में से कोई एक सब्जेक्ट पहले आपको सेलेक्ट कर लेना है। नेक्स्ट आपको सेलेक्ट करना है Physical Education का सब्जेक्ट, जो कि आपको यहाँ पे बी टू में यहाँ पे आपको ईजिली मिल जाएगा, ठीक है। आ, मैंने पहले से सेलेक्ट करके रखा तो मैं आपको अभी दिखा दूंगा उसमें। नेक्स्ट आपसे जो यहाँ पे डिमांड हुई है वो हुई है दो और सब्जेक्ट्स की, जो कि आपको यहाँ पे सेलेक्ट करने हैं। और वो दो सब्जेक्ट क्या होंगे, या तो वो दोनों सब्जेक्ट्स बी वन ग्रुप से हो सकते हैं, या फिर एक बी वन से और दूसरा बी टू से यहाँ पे आपका हो सकता है। अब बी वन में अगर आप एक सब्जेक्ट सेलेक्ट करना चाहते हो तो देख लो, ये आपकी लिस्ट बी वन है। अब मैं आपको सजेस्ट करूंगा, अभी आपने अगर रिसेंटली ट्वेल्थ के एग्जाम दिए होंगे तो आप जिस भी फील्ड के हो, कॉमर्स के हो, पीसीएम के हो, पीसीबी के हो, तो उसमें से कोई भी एक सब्जेक्ट आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लो। अगर आप कॉमर्स के हो तो बिजनेस स्टडीज आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, अगर आप, अ, पीसीएम के हो तो फिजिक्स कर सकते हो, केमिस्ट्री कर सकते हो, ठीक है। तो एक ऑप्शन आपके पास ये है। और अगर आप चाहो तो बी वन से एक दूसरा सब्जेक्ट भी इसी में से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। नहीं तो सेकंड ऑप्शन जो है, आप एक बी वन से और एक बी टू से सेलेक्ट कर सकते हो। तो बी वन से तो आपने मानो कि अगर बिजनेस स्टडीज कर लिया अगर आप कॉमर्स के हो, तो बी टू में से आप यहाँ से कोई भी सब्जेक्ट अगर चाहो तो सेलेक्ट कर सकते हो। फिर वो टीचिंग एप्टीट्यूड हो, मास कम्युनिकेशन हो, कोई भी हो। नहीं तो जनरली क्या होता है कि आपने, अ, बी वन के जो सब्जेक्ट्स हैं इनके ही एग्जाम दिए होंगे क्लास ट्वेल्थ में, तो इसी में से जो पीसीएम वाले हो फिजिक्स और केमिस्ट्री दो सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लो तो आपका हो जाएगा। जो कॉमर्स वाले हो बिजनेस स्टडीज और अकाउंटेंसी कर लो तो आपका इसमें ईजिली हो जाएगा, या फिर इकोनॉमिक्स भी आप कर सकते हो। तो ऐसे सब्जेक्ट सेलेक्ट करना जिनका आपने रिसेंटली पढ़ाई करके रखी है तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। तो चार सब्जेक्ट्स आपके हो गए। पहला आपको एक कोई लैंग्वेज करना है, सेकंड आप Physical Education ही करना, क्योंकि आप Physical Education की पढ़ाई करने जा रहे हो तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और ये ईजी भी है। Classes में हम आपको सारी चीज़ें बहुत ईजिली पढ़ा देंगे। और दो सब्जेक्ट आप बी वन से सेलेक्ट कर लेना तो ये आपके लिए इजी होगा। तो आप ये वाला कॉम्बिनेशन वन जो है इसके पीछे जाना। लैंग्वेज हमने कर ली हिंदी इंग्लिश, Physical Education कर लिया हमने, और बी वन के दो सब्जेक्ट्स हमने कर लिए यहाँ पे सेलेक्ट। तो ये सिंपली आपका जो होगा ये फॉर्म आपका यहाँ पे इजीली भर जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगर मैं वापस चले जाऊँ
क्रोम में, तो देखो मैंने यहाँ पे बी वन के अकॉर्डिंग सेलेक्ट पहला इंग्लिश करके रखा हुआ है। सेकंड देखो मैंने Physical Education कर लिया है। यही Physical Education का एग्जाम आपको एक ही बार देना होगा, जिसके थ्रू आपका lnipe का भी हो जाएगा और उसी के थ्रू आपका इंदिरा गांधी इंस्टीट्यूट का भी हो जाएगा। तो ये सब्जेक्ट आपके पैसे भी बचाएगा और सेकेंडली आपको एक ही एग्जाम यहाँ पे देना होगा। फिर मैंने यहाँ पे बिजनेस स्टडीज़ कर लिया है और अगर मैं अ, अकाउंट उसका कॉमर्स का हूँ तो मैं यहाँ पे इकोनॉमिक्स ढूंढ लेता हूँ और मैं यहाँ पे इकोनॉमिक्स भी अपना सेलेक्ट कर देता हूँ। तो ये मेरे चार सब्जेक्ट हो गए जिनको मुझे अपना एग्जाम देना है। अब जैसे कि मैंने अभी मणिपुर University का दिखाया, तो अगर आप मणिपुर University भी ऑप्ट कर रहे हो तो वहाँ पे आपको देना है जनरल टेस्ट। तो जनरल टेस्ट का ऑप्शन यहाँ पे आपको यहाँ पे मिल जाएगा 501 कोड में। जनरल टेस्ट में आपका basically English, Hindi, current affairs, थोड़ी बहुत मैथ्स, रीजनिंग, ये सारी चीज़ें आपकी उसमें आती हैं। तो इसको भी आप ऑप्ट कर सकते हो अगर आप देना चाहते हो तो। फोर हंड्रेड रुपीज़ आपका यहाँ पे दो दो सब्जेक्ट्स का यहाँ पे बढ़ जाएगा, वो कैलकुलेशन आप कर लेना। आगे आपको यहाँ पे मीडियम सेलेक्ट करना है कि किस मीडियम में आप देना चाहते हो, हिंदी में देना चाहते हो, इंग्लिश में देना चाहते हो, तो ये आपका सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
सेलेक्ट सब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाने के बाद आप आगे बढ़ जाओगे सेव एंड नेक्स्ट करके। अब आपका यहाँ पे आएगा चॉइस ऑफ सेंटर। अब क्योंकि देखो मैंने डोमिसाइल में यूपी डाला था तो मेरा यहाँ पे यूपी सारे ही ऑप्शंस में देखो पहले से ही मिलेगा मुझको, मैं और किसी स्टेट में नहीं दे सकता हूँ। तो जैसे कि मैं इलाहाबाद का हूँ तो पहला आप जो भी आप सिटी के हो, अगर वो सिटी आपका है तो उसमें आप ऑप्ट करो पहला ऑप्शन। उसके बाद जो भी आपके क्लोजेस्ट सिटी हैं, जैसे कि वाराणसी मेरे क्लोज है इलाहाबाद के, लखनऊ हो गया, कानपुर हो गया, तो ऐसे जो भी क्लोजेस्ट सिटी हैं आप उनको ही डालना, क्योंकि आपको ऑप्शन ज़्यादा चांसेस होंगे कि वो मिल जाए तो वो आपके लिए ईजी होगा। लेकिन पहले पे अपना जो नियरेस्ट या फिर जो आपका सिटी है उसी को रखना, तो चांसेस है कि आपको वहाँ मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे आपको अपनी फ़ोटो, सिग्नेचर और अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट जिस भी कैटेगरी के आप वो अपलोड करना होगा। सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ोगे तो ये आपको एक फाइनल चेक देगा आपकी सारी इन्फॉर्मेशन का जो कि आपने भरी है। इनको एक बार अच्छे से देख लेना। आ, कोई भी अगर आपने गलत इन्फॉर्मेशन भर दी हो, सब्जेक्ट्स यहाँ पे दोबारा आप एक बार चेक कर लेना, एग्जामिनेशन सेंटर आपने क्या भरा है, फोटो, सिग्नेचर, ये सब आप यहाँ पे एक बार अच्छे से देख लेना। सब कुछ सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर जो होगा उसको वेरीफाई करना होगा जो भी आपने डाला होगा, और जो नेक्स्ट स्टेज आपका होगा वो होगा आपका पेमेंट का। अब यहाँ पे मैं रुक के आपको दोबारा एक बार रिमाइंड करूंगा कि LNIPE अभी, अभी आपका ऐड नहीं हुआ है। अगर आप यहाँ पे पेमेंट कर देते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, करेक्शन विंडो जब आपकी खुलेगी तो आप वहाँ पे LNIPE को ऐड कर सकते हो। और सेकेंड ऑप्शन आपके पास ये है कि अगर आप अभी LNIPE का वेट करना चाहते हो तो मैक्सिमम 20 मार्च तक का वेट करना, 26 मार्च फाइनल डेट है आपके फीस सबमिट करने की। 20 मार्च तक अगर LNIPE ऐड हो जाता है तो आप LNIPE को ऐड करके अपनी फ़ी को पेमेंट कर देना वहाँ पे। अगर LNIPE ऐड नहीं होता है तो भी आप फीस पेमेंट वहाँ पे कर सकते हो, क्योंकि करेक्शन विंडो में आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोनों ऑप्शन आपके पास हैं, आप दोनों फॉलो इसको कर सकते हो। बाकी LNIPE बहुत जल्दी ऐड हो जाएगा जिस हिसाब से हमारी इन्फॉर्मेशन है कॉलेज की तरफ से, तो आप लोग LNIPE को 20 तारीख के पहले ऐड करके अपने फॉर्म में अपनी फ़ीस को सबमिट कर सकते हो, ठीक है। बाकी आपको कोई भी क्वेरी हो आप कमेंट कर सकते हो। आई होप सारी queries आपकी यहाँ पे सॉल्व हो गई होंगी। कमेंट आप कर सकते हो, WhatsApp नंबर आपकी स्क्रीन पे दिया हुआ है, आप उसके भी थ्रू कोई भी अगर इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हो तो आप उसको।